पता नहीं क्यों आजकल मरीज़ कम होते जा रहे हैं। अगर ऐसा ही चलता रहा तो मेरा धंधा चौपट हो जाएगा। कुछ तो कुछ करना पड़ेगा।
डॉक्टर साहब, मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा खराब है और साथ ही मेरी बीवी की तबीयत भी ज़्यादा खराब है।
अच्छा क्या हुआ तुम दोनों को? कोई तकलीफ़ हुई है क्या?
अरे डॉक्टर साहब, क्या बताऊँ मैं? कल हम एक शादी में गए थे ना तो वहाँ पे खाना कुछ ज़्यादा ही खा लिया। अब समझ नहीं आ रहा है कि खाने की वजह से हुआ है या फिर कोई और वजह है। हम दोनों को उल्टियाँ और चक्कर और ऐसा लग रहा है कि बस जान निकलने ही वाली है। समझ नहीं आ रहा डॉक्टर साहब, देखकर बता दीजिए कि हुआ क्या है।
अरे घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं देख कर दवा दे दूँगा। तुम कुछ ही घंटों में ठीक हो जाओगे। ऐसा इसलिए होता है कि ज़्यादा खाना खा लेने की वजह से ना पेट में एसिड बनने लगता है, समझे?
हाँ डॉक्टर साहब, आप सही कह रहे हैं। चलिए चल के देख लीजिए, हम बहुत बीमार हैं।
हेलो मैडम, ठीक हो? आपकी तबीयत कैसी है?
डॉक्टर साहब, कल हम शादी में गए थे ना, मुझे लगता है कि मैंने ज़्यादा खाना खा लिया। वो क्या है ना, सुबह से शादी में जाने के लिए कुछ खाया तो था नहीं, और जैसे हम शादी में पहुँचे, बहुत मज़ेदार खाना देखकर मेरी जीभ लपलपाने लगी और मैं ऐसे खाने पे टूटी जैसे कभी खाना मुझे मिला ही ना हो।
अरे कोई बात नहीं, होता है कभी कभी बाहर का खाना खाने का मन होता है ना तो हम इसी चक्कर में ज़्यादा ईटिंग कर लेते हैं। अब ज़्यादा ईटिंग करने के बाद ना हमारी तबीयत भी ख़राब हो जाती है। ऐसा हर बार नहीं होता, मगर ये है कि कभी कभी हो जाता है।
हाँ डॉक्टर साहब, हम तो डर ही गए थे कि पता नहीं क्या हुआ, क्योंकि जब से शादी में आए हैं ना, तब से हम जो है ना बीमारी हैं। कभी उल्टी आ रही है, कभी नींद नहीं आ रही, कभी चक्कर आ रहे हैं। इसीलिए डॉक्टर साहब, जैसे ही आपका क्लिनिक खुला वैसे ही हम दौड़े चले आए।
<laughs> अरे कोई बात नहीं, हो जाता है। आइए, और घबराने की कोई बात नहीं है। मैं देखकर सब बता दूँगा कि आपको हुआ क्या है।
ठीक है डॉक्टर साहब।
देखिए, मैंने सब टेस्ट कर लिए हैं। आपको थोड़ा बुखार और दस्त हो गया है, जिसकी वजह से आपको वॉमिटिंग हो रही है। ठीक है, ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है।
देखा, मैंने कहा था ना कि तबीयत ठीक हो जाएगी और हमें कुछ नहीं हुआ है। तुम फालतू में ही घबरा जाती हो और मुझे भी डरा देती हो। हाँ, मैंने ही तो डराया है, तुम ही तो कह रहे थे कि इतना खाना खाने की ज़रूरत क्या है? और देखो ना, अब हम इतने बीमार हो गए। कल से कह कह कर तुमने मेरे सर में दर्द कर दिया है। बस मौका मिलते ही लड़ना शुरू कर देती है। पता नहीं इस बुढ़िया को कब चैन आएगा। डॉक्टर साहब, आप दवाई लिख दीजिए। मैं इस बुढ़िया का आज खेल ही खत्म कर देता हूँ। वो वो मैं वो मैं वो मैं, मेरे मुँह से गलती से निकल गया। मतलब मेरा कहने का मतलब ये नहीं था, तुम गलत समझ रही हो। हाँ मैं तो गलत ही समझ रही हूँ। घर चलो, तुम्हारी आज ना कुटाई कर दी तो मेरा नाम भी चंद्रकला नहीं। डॉक्टर साहब, वो बुखार के साथ साथ ना थोड़ी पेन किलर भी दे देना और चोट पे लगाने वाली थोड़ी ट्यूब भी दे देना।
मगर चोट तो तुम्हें लगी नहीं है ना?
अरे डॉक्टर साहब, आप नहीं जानते, आपकी शादी हो गई है क्या?
नहीं, अभी तो नहीं हुई है, बट अच्छी लड़की जब मिल जाएगी तो मैं ज़रूर कर लूँगा।
डॉक्टर साहब सही है, शादी करिएगा भी मत। चोट लगी नहीं है, लग जाएगी घर जाकर, इसीलिए दवा मांग रहा हूँ।
घर जाकर लगेगी चोट? मैं कुछ समझा नहीं।
अरे डॉक्टर साहब, आप भी किसकी बातों में आ रहे हैं? आज इनका अच्छे से स्वागत होगा ना, और स्वागत होते होते चोट भी लग सकती है, तो आप दवाई दे ही दीजिए, क्या पता कितनी चोट लग जाए।
अच्छा स्वागत है, सही बात, अच्छी बात है। मैं अभी बढ़िया सी दवाई लिख कर देता हूँ जिससे चोट पे लगाने के बाद जलन भी नहीं होगी।
जलन तो मेरे सीने में हो रही, न जाने ये बुढ़िया मेरे साथ क्या करेगी। हे भगवान, किस घड़ी में मैंने वो शब्द बोले होंगे जो मैंने उस वक्त बोले थे। कोई बात नहीं डॉक्टर साहब, हम चलते हैं, ठीक है? क्या पता कल फिर आना पड़ जाए।
अरे चिंकी, आज मैडम ने क्लास में केमिस्ट्री की बुक लाने के लिए बोला था, क्या तुम लेकर आई हो? मैं तो भूल गई, मुझे तो पता ही नहीं था कि आज केमिस्ट्री की बुक लानी है। क्या तुम बुक नहीं लाई? अरे यार, आज भी मेरा काम नहीं होगा। मैं यहाँ बुक नहीं लाई हूँ और तुम्हें अपने काम की पड़ी है। ऐसा कौन सा काम है जो मेरी बुक से जुड़ा हुआ है? अरे यार, जो केमिस्ट्री की बुक थी ना, उसमें मेरे दो सौ रुपए पड़े थे। अब बताओ, तुम बुक तो लाई नहीं हो तो मुझे पैसे कहाँ से मिलेंगे? अच्छा, तो ये बात थी। अब तो मैं वो बुक बिल्कुल भी नहीं लाऊंगी। क्या तुम बुक नहीं लाओगे? अरे जा कहाँ रही हो? मैं तो चली तुम्हारे दो सौ रुपए का उड़ाने।
अच्छा मेरी फूलन देवी तो यहाँ बैठी है गुस्से में। अरे ओ फूलन देवी, जरा पीछे पलट कर तो देख। तीस साल से तुम्हें देखी तो रही हूँ, मिला क्या मुझे? अब यही बाकी रह गया। अरे गुस्सा थूक भी दो। अरे चलो दिलवा देता हूँ साड़ी। और क्या आप मेरी जान लोगी? कह तो रहा हूँ, माफ़ भी कर दो। सचमुच बोल रहे थे कि झूठ बोल रहे थे मेरा दिल रखने के लिए? बाकी सब तो ठीक है, बस तेरे अंदर एक ही कमी है, तू जो मुझ पे विश्वास नहीं करती ना, ये गलत बात है। आदमी अगर विश्वास के काबिल हो ना तो उस पे किया भी जाता है, तुम्हारे जैसे पे थोड़े ही। तुझे दुनिया की चाँद तारे भी तोड़ के ला दूं ना, तब भी तुझे मुझ पे विश्वास नहीं होगा। अब चल दुकान में और ले ले साड़ी, मेरा दिमाग तो खराब मत कर। <laughs> अरे अब क्या याद आ गया, क्यों हंस रही है? मैं ये सोच के हंस रही हूँ तुम्हारे पास दिमाग है जो खराब होगा। दुकान में चलना है कि नहीं, या मेरा मूड खराब करना है बस? <laughs> हाँ ठीक है, चलते हैं, नाराज मत हो। फिर जल्दी जाकर हमें वापस भी तो लौटना है ना। <laughs> अब क्या हो गया, अब मुझे घूरते भी रहोगे कि चाय पियोगे? अरे मैं ना ये सोच रहा था कि साड़ी की बात तय हुई थी, तू तो मुझे रेस्टोरेंट में ही लेकर आ गई। वही बात हो गई ना, उंगली पकड़ाई और पूरा हाथ ही थाम लिया। अगर तुम्हारे थोड़े पैसे खर्च हो भी गए तो क्या हो गया, है तो सब मेरे ही, कौन सा तुम छाती पे लेकर जाओगे? अरे चलो चाय पियो और घर चलो, मेरा मन नहीं लग रहा, जी घबरा रहा है, पता नहीं कितने पैसे और खर्च होंगे। ठीक है। <laughs> अरे वाह, कितना प्यारा स्कूल है, अब हम भी यहाँ पर मौज करेंगे छोटे छोटे बच्चों की तरह।
मगर बहन जी, हम मौज कैसे करेंगे? हम तो यहाँ पढ़ने आए हैं और यहाँ पढ़ने वाले छोटे छोटे बच्चे हमारा कितना मजाक उड़ाएंगे। हाँ माँ जी, मैं तो आपका एडमिशन कराने के लिए यहाँ पर आई हूँ, मगर छोटे छोटे बच्चे देखकर ये बोलेंगे कि नई मैडम आई हैं हमको पढ़ाने। <laughs>
माना कि मैं बड़ी हो गई हूँ, I mean मैं छप्पन की हो गई हूँ, तो क्या मुझे पढ़ने का कोई हक नहीं है? सिर्फ छोटे बच्चे ही पढ़ सकते हैं क्या स्कूल में? मेरी कोई अहमियत ही नहीं है?
अरे माँ जी, आपको किसने बोला कि आप पढ़ नहीं सकती? आप तो पढ़ सकती हैं और औरों को भी पढ़ा सकती हैं। <laughs>
देखा तुमने, मेरी बहू कितनी बदतमीजी कर रही है मेरे साथ, मेरे ही सामने मेरा मज़ाक उड़ा रही है। इसको ये नहीं पता घर चल के मैं ही उसकी सास हूँ, कोई छोटी बच्ची नहीं।
अरे बहन जी, वो मज़ाक नहीं उड़ा रही है। वो आपको बता रही है कि बच्चे ऐसा सोचेंगे आपके बारे में, समझी? माँ जी, इंटरवल हो गया है, बच्चे बाहर आने वाले हैं। अब आप सोच लीजिए, एडमिशन लेना है कि नहीं?
बहू, तुम्हें कुछ समझ आ रहा है कि तुम मुझसे कैसी बात कर रही हो?
<coughs> माफ़ कीजिए बहन जी, आप यहाँ कर क्या रही हैं? आपको किसी का एडमिशन कराना है क्या?
अरे नमस्कार मास्टर जी, कैसे हैं आप?
<laughs> मैं तो ठीक हूँ, आप सुनाइए, आप किसका एडमिशन कराने आई हैं यहाँ?
सर मैं बताती हूँ। मैं ना यहाँ।
अरे बहू तो चुप रह, मैं बताती हूँ। <laughs> मास्टर जी, वो क्या है ना, मेरी बहू कह रही थी कि मुझे भी छोटे छोटे बच्चों के साथ पढ़ना है। अब मैं तो बूढ़ी हो गई हूँ, मैंने कहा कि भाई मैं तो नहीं चल पाऊँगी, तू अकेले ही जाके एडमिशन ले ले। मगर वो बोल रही थी ना कि नहीं, आप मेरे साथ चलेंगी तो आपके पैरों की वॉकिंग भी हो जाएगी।
नहीं सर, मैंने तो ऐसा कुछ नहीं कहा। ये मम्मी जी है ना, इन्हीं को पढ़ना था।
अरे मज़ाक बहुत अच्छा कर लेती हैं आप तीनों।
मम्मी जी, अगर आपका काम हो गया हो तो हम घर चले।
हाँ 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 बहू, चल चल घर चल, गुस्सा मत कर, चल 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 चल। एक बेवफा के जख्मों पर मरहम लगाने हम गए, एक बेवफा के जख्मों पर मरहम लगाने हम गए, मरहम की जगह मरहम ना मिला, मरहम की जगह मर हम गए। दांत टूटने की उम्र आ गई है और बचपना अभी तक नहीं गया। मेरी जान, दिल तो बच्चा है जी, थोड़ा कच्चा है जी। अरे क्या हो गया है, तुम ऐसी ऐसी बातें क्यों कर रहे हो बहकी बहकी सी? सुनो, मुझे थोड़ा घूमने जाना है, क्या मैं जा सकता हूँ? अच्छा, तो इसीलिए गाना गा रहे थे। <laughs> ठीक है, तुम चले जाओ, लेकिन कम से कम ऐसे ऐसे गाने सुना के मेरा कान तो ना पकाओ। चुपचाप जाकर किचन में बर्तन पड़े हैं वो धो जाके। आए बड़े घूमने वाले। बस यही कारण है कि तुमसे सीधे सीधे कोई बात बताया नहीं करता मैं। जब तुम्हें पता है ना कि मेरी ना ही होती है तो ऐसे सवाल ना पूछा करो जिनका जवाब मैं ना ही करूँ, समझे? अब जाओ, मुझे गुस्सा आ रहा है बहुत ज़ोर से। अगर बर्तन साफ़ ना हुए ना तो देख लेना।
किसी डिस्को में जाए जाए, कहीं होटल में खाए खाए। तुमको शर्म नहीं आती मुझे छेड़ते हुए? छेड़ते हुए? मैं छेड़ गा रहा हूँ, मैं तो गाना गा रहा हूँ। अच्छी तरह पता है कि गाना गा रहे थे कि मुझे छेड़ रहे थे। इस पूरी दुनिया में एक तुम ही तो हो छेड़ने के लिए। अब कोई आदमी गाना भी ना गाए। अभी तुम्हारी शिकायत अपने बॉस से लगाती, फिर बताऊँगी तुम्हें। अरे जा जा, बहुत देखे तेरे जैसे शिकायत लगाने वाले।
अरे तुम दोनों यहाँ क्या कर रहे हो?
सर, ये मुझे छेड़ रहा था।
छेड़ रहा था?
अरे नहीं नहीं सर, ये झूठ बोल रही है। झूठ बोल रही हूँ? अच्छा जरा ये बताओ, तुम कह क्या रहे थे मुझे?
हाँ मुझे भी बताओ, क्या कहा जा रहा था?
सर, ये गाना गा रहा था।
गाना गा रहा था? तो ये छेड़ना कैसे हुआ?
सर, ये मुझे ना किसी होटल में खाना खाने के लिए और डिस्को में ले जाने के लिए बोल रहा था।
तुम्हारी ये हिम्मत कि तुम ऐसा बोलो।
अरे नहीं नहीं, मैंने ऐसे कुछ भी नहीं कहा था, मैं तो गाना गा रहा था।
सुनाओ वो कौन सा गाना था?
किसी डिस्को में जाए, किसी होटल में खाए, कोई देख लेना हमें यहाँ कहीं घूम के आए हम। चलो इश्क लड़ाई, चलो इश्क लड़ाई, चलो इश्क लड़ाई हम।
आइंदा अगर ये गाना गाया ना तो तुम्हें डिस्को तो क्या खाना खाने लायक भी नहीं छोड़ूँगा, समझे? अब दफ़ा हो जाओ मेरी नज़रों से, समझ गए?
Thank you sir, मेरी मदद करने के लिए, वरना वो मुझे छेड़ता रहता।
अरे टेंशन मत लिया करो इतनी छोटी छोटी बातों का, कोई अगर दिक्कत हो तो मुझे ज़रूर बताना।
ठीक है सर।
जरा इधर आओ, थोड़ा और पास आओ, थोड़ा और पास आओ। मेरे होते हुए तुम्हें कोई नहीं छेड़ सकता। किस डिस्को में जाए, किसी होटल में खाएँ। करती है क्या दो से बारह?
सुनो, ये ताजमहल देख रहे हो?
हाँ देख तो रहा हूँ।
हाँ फिर तो ये भी पता होगा कि ये किसने बनवाया था और क्यों बनवाया था।
ऐसे बातें गोल गोल घुमा के क्या पूछी जा रही है? सीधे सीधे बोलना।
अरे मैं तो ये कह रही थी कि तुमको पता भी है ये क्यों बनवाया है।
हाँ मुझे तो पता नहीं, तू ही बता दे। मुझे तो पता ही था कि तुमको पता नहीं होगा। जब तुम्हें यही नहीं पता कि ये किसने बनवाया है और क्यों बनवाया है, तो तुमको प्यार का शब्द मालूम कहाँ से होगा? हे ऊपर वाले, जब तू मेरी ज़िंदगी के बारे में लिख रहा था तो इस बेवकूफ़ महिला को मेरी ज़िंदगी में लाने की ज़रूरत ही क्या थी? तूने जानबूझ के ऐसा किया है मुझे परेशान करने के लिए।
अच्छा तो मैं तुमको परेशान करती हूँ, है ना? अरे मैंने ऐसा कब कहा कि तू मुझे परेशान कर रही है? मैं तो ऊपर वाले से बोल रहा था कि ऊपर वाले मेरी किस्मत में क्या लिख दिया। दम है तो एक कविता सुनाकर दिखा, वो भी हिंदी में।
अच्छा सुना दी तो तुम मुझे क्या मिलेगा?
पहले सुना के तो दिखा, या अभी कुछ लेगी?
अरे नहीं नहीं, चल चल, मैं तुझे कविता सुनाती हूँ, बदले में तुझे कुछ देना पड़ेगा।
ठीक है।
बच्चे सारे दिल के सच्चे लगते सबको अच्छे अच्छे। हँसते मुस्कुराते बच्चे अपनी दुनिया में ही खोए रहते। दौड़ भाग उछल कूद करते बच्चे सबको अच्छे लगते बच्चे। तोतली बोली बोलकर सबको अपना बना लेते बच्चे। ना किसी से बैर रखते सबके साथ घुल मिल जाते बच्चे। अपनी बात मनवानी हो तो रो देते और सबको अच्छे लगते बच्चे। मासूम सी प्यारी प्यारी शरारतें करते बच्चे सबको मन के सच्चे लगते बच्चे। तू पहले एक बात बता, जब मैं ये कविता सुना रही थी तो ऐसे सड़े सड़े एक्सप्रेशन क्यों दे रहा था?
क्या है ना, मुझे लगा नहीं था कि तू कविता सुना देगी। अब क्या है ना, पता नहीं कौन सी चीज़ तू मुझसे मांग लेगी। समझ नहीं आ रहा कौन सी चीज़ का आज नुकसान होने वाला है।
एक बात बता, जब तुझे कुछ देना ही नहीं होता है तो मुझसे ऐसी शर्त लगाता ही क्यों है जिसमें तू हार जाता है? तुझे अच्छे से पता है ना कि तू हार जाता है, और अब देख तेरी हार हो गई है ना, तो मासूम सा चेहरा बनाकर बैठा है ताकि मैं तुझे कुछ कहूँ ना।
चल बता, क्या मांगना है तेरे को?
अभी बताती हूँ तुझे। तू जब देखो मुझे ये बोलता है ना कि कविता सुना, ये सुना, वो सुना, तुझे ऐसा लगता है ना कि मुझे कुछ नहीं आता। चल तू मुझे एक कविता सुना के दिखा।
अच्छा वो तो मेरे बाएँ हाथ का खेल है, अभी सुनाता हूँ तुझसे भी अच्छी कविता।
चल चल अब डांस करना बंद कर और मुझे कविता सुना, वरना अभी मम्मी को बुला के तेरी शिकायत लगा दूँगी।
ठीक है, सुनाता हूँ। जब देखो धमकी दिया करती है, मम्मी को बता दूँगी, मम्मी को बता दूँगी। आज बेटा ऐसी कविता सुनाऊँगा ना कि तू देखती रह जाएगी।
हाँ हाँ देख लूँगी, चल सुना।
बच्चे हो तुम प्यारे प्यारे, जैसे होते फल ये सारे। सेब अनार पपीता खाओ, जल्दी से सेहतमंद बन जाओ। आम अनार तरबूज भी जो खाओ, दिन भर की ताजगी पाओ। संतरा चीकू आम जो खाओ, मस्ती में फिर तुम खो जाओ। ये सब फल मिलते हैं पेड़ों से।
फिर मिलजुल कर तुम पेड़ लगाओ।
अरे वाह, तूने तो मुझसे भी अच्छी कविता सुनाई है। मुझे लगा था ना जब तूने स्टार्ट किया था कि तू तो बस एडी वेडी कविता सुनाएगा, मगर तूने तो आज कमाल ही कर दिया। चल जा, तुझे माफ़ किया मैंने, ठीक है?